जय हिंद मेरे दोस्तों, आज प्रश्नावली एक दशमलव दो का प्रश्न क्रमांक तीन तीन का फर्स्ट नंबर, सेकेंड नंबर और थर्ड नंबर प्रश्न को बताएंगे, जो कि इसमें क्या है कि अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा निम्नलिखित पूर्णांकों को एच सी एफ और एल सी एम ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो आप वीडियो में बने रहेंगे और देखिए किस प्रश्न को कैसे हल करते हैं, जो कि एकदम आसान विधि में ही बनाएंगे। ठीक है, सबसे पहले यहाँ लिख लेंगे फर्स्ट नंबर का और हल लिख लेंगे। इसमें क्या है, बारह कॉमा पंद्रह कॉमा इक्कीस। ठीक है, अब इसका क्या करना पड़ेगा, ये सभी का अभाज्य गुणनखंड करना पड़ेगा। ठीक है, तो देखिए इसका अभाज्य गुणनखंड अब कैसे हम करते हैं। पहले बारह का करेंगे। ठीक है, तो बारह का क्या लिखेंगे, दो छक बारह, दो तिया छः और तीन एकम तीन, इतना हो गया। फिर पंद्रह का करेंगे, पंद्रह का तीन पचे पंद्रह और पाँच एकम पाँच, ऐसे हो गया। इसके बाद इक्कीस का करेंगे, कितना से लगेगा, तीन सत्ते इक्कीस और सात एकम सात, इतना हो गया। ठीक है, तो अब इसको हम क्या लिखेंगे, बारह बराबर दो गुने दो गुने तीन गुने एक। ठीक है, इसके बाद हम लिखेंगे किसका, पंद्रह का लिखेंगे, क्या होगा, तीन गुने पाँच गुने एक। इसके बाद किसका लिखना पड़ेगा, इक्कीस का लिखेंगे, तीन गुने सात गुने एक। ठीक है, और देखिए इसमें का क्या कहा हमको कि एच सी एफ और एल सी एम कह रहा है ज्ञात करने के लिए। ठीक है, तो एच सी एफ का मतलब मौसम होता है। तो देखिए सबसे पहले हम एच सी एफ कैसे इसका ज्ञात करेंगे, एच सी एफ। ठीक है ना, तो एच सी एफ में क्या होता है कि ये तीनों में जो मिलता रहेगा, जैसे देख लेंगे ये तीनों में क्या मिल रहा है, तो ये तीनों में ये तीन मिल रहा है, तो पहले ये तीन को छांट लेंगे। ठीक है, पहले लिखेंगे तीन, इसके बाद और क्या मिल रहा है, तो इसमें एक मिल रहा है। ठीक है, तो इस एक को लिख लेंगे गुने एक, इसको गुना करेंगे कितना हो जाएगा, तीन। तो दोस्तों इसका एच सी एफ कितना निकल गया, तो तीन निकल गया। ठीक है, अब हमको क्या निकालना है, अब एल सी एम निकालना है। ठीक है, एल सी एम। ठीक है, तो एल सी एम अब कैसे निकालेंगे हम, तो एल सी एम हम निकालेंगे जो इसमें मिल गया है, ठीक है, उसको सबसे पहले हमको लिख लेना है। ठीक है, एगो लिखा जाएगा, इसमें ये भी मिल गया था एक, और जो नहीं मिला है वो सभी को लिखना है। देखिए दो नहीं मिला, दो नहीं मिला, तो लिखेंगे दो गुने दो, फिर गुने क्या नहीं मिला, पाँच नहीं मिला, तो पाँच और गुने क्या नहीं मिला, तो सात। इसको क्या कर लेंगे ना, तो हम लोग गुना कर लेते हैं। तो देखिए गुना करेंगे क्या, तीन एकम तीन, दूनी छः, दूनी बारह, पंचे साठ, और साठ में सात से गुना करेंगे कितना होगा, चार सौ बीस। तो इसका ये आंसर हो गया दोस्तों। ठीक है, अब हम देखेंगे क्या, सेकेंड नंबर प्रश्न को देख लेते हैं। ठीक है, सेकेंड नंबर प्रश्न हमको क्या कह रहा है, कह रहा है क्या कि सत्रह कॉमा तेईस कॉमा उनतीस, तो क्या लिखेंगे, सत्रह कॉमा तेईस कॉमा उनतीस, ठीक है। इसका अब हम निकालेंगे, अभाज्य गुणनखंड पहले कर लेंगे। सत्रह का करेंगे क्या होगा, तो सत्रह एकम सत्रह लगेगा, फिर तेईस से तो क्या होगा, तेईस एकम तेईस, फिर क्या है उनतीस, तो क्या होगा उनतीस एकम उनतीस, ठीक। तो इसका क्या हो गया, ये सब का अगर हम एच सी एफ निकालेंगे, ठीक है, एच सी एफ निकालेंगे, ये सभी में क्या मिल रहा है, तो मात्र एक मिल रहा है, तो इस तरीका से इसका एच सी एफ क्या हो जाएगा, तो एक हो जाएगा, ठीक। और इसका एल सी एम क्या हो जाएगा, एल सी एम, तो एल सी एम, जो मिल रहा है सो भी, जो मिल रहा है उसको तो एक बार लिख लेना है, ठीक है, और जो नहीं मिल रहा है, जैसे सत्रह एक बार लिखा है, तेईस एक बार लिखा है, उनतीस एक बार लिखा है, और ये सभी को क्या कर लेंगे हम लोग, गुना कर लेते हैं। जब भी इसको गुना करेंगे ना तो कितना हो जाएगा, ग्यारह सौ उनचालीस, इसका गुना करने के बाद दोस्त आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या देखेंगे, अब देखेंगे तीसरा नंबर प्रश्न। तो इसमें तीसरा नंबर प्रश्न क्या है, इसका तीसरा नंबर लिखेंगे ऐसे और हल लिख देंगे, ठीक है। तो तीसरा नंबर क्या है कि एट कॉमा नाइन और ट्वेंटी फाइव, ठीक है, इतना दिया हुआ है। इसका भी क्या करेंगे, सबसे पहले अभाज्य गुणनखंड कर लेते हैं। तो क्या होगा, दो चौक आठ, दो दूना चार, फिर दो एकम दो, इतना हो गया। फिर नौ से क्या होगा, तीन तिया नौ, तीन एकम तीन, ठीक है। इसके बाद पच्चीस है तो क्या होगा, पच्चीस पच्चीस, पाँच एकम पाँच, ठीक है, इतना हो गया। अब हम इसका क्या करेंगे, तो एच सी एफ निकाल लेते हैं। तो इसका एच सी एफ निकालेंगे, एच सी एफ। तो एच सी एफ में तो हम देख लेंगे कि एच सी एफ में क्या क्या हमको इसमें मिल रहा है, तो देख लेंगे दो दो दो, दो दो नहीं है, दो दो नहीं है, तीन तीन नहीं है, कोनो में पाँच पाँच नहीं है, तो इसमें एक मिल गया, एक मिल गया, एक मिल गया, तो इसका एच सी एफ एक, एक हो गया, ठीक है। तो एगो आंसर क्या हो गया, एक हो गया। अब इसका एल सी एम निकालेंगे तो जो मिला सो भी, जो नहीं मिला सो भी, सबको लिख देना है। तो इसमें दो गो, तीन गो दो हो गया, फिर गुने तीन हो गया दो गो, फिर गुने क्या हो गया, पाँच गुने पाँच। दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता है ना तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। और इसमें एक मिल गया, ये सभी को जब गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, अठारह सौ आ जाएगा, ठीक है। तो अब अगला नंबर प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न क्रमांक फोर को देखेंगे।